Hello friends, welcome to sahosoft solutions और आप देख रहे हैं हमारा Angular 17 का full tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो में हमने एनजी क्लास के बारे में देखा, जो कि एक एट्रीब्यूट डायरेक्टिव है, उसको हमने प्रैक्टिकल करके देखा, उससे हमने एनजी स्टाइल के बारे में भी देखा। अगर आपने नहीं विजिट किया है पिछला वीडियो तो जरूर विजिट करिए, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। और आज आपके लिए जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम देखेंगे डेटा बाइंडिंग इन Angular 17, मतलब Angular 17 के अंदर डेटा बाइंडिंग का क्या रोल है, क्यों यूज करते हैं और कैसे यूज करते हैं, कितने टाइप का होता है, इन सारी चीजों पर हम फोकस करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और सबसे पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को क्लिक कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें। तो चलिए देखते हैं डेटा बाइंडिंग के बारे में। देखिए, डेटा बाइंडिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी टेक्नोलॉजी के लिए, किसी भी एप्लीकेशन के लिए। अगर मैं बात करूं डेटा की, तो डेटा बिना डेटा का तो कोई एप्लीकेशन बन ही नहीं सकता है। अगर आप कोई स्टैटिक वेबसाइट बनाते हैं तो वहां पर डेटा दिखा रहे होते हैं। अगर कोई आप डायनेमिक वेबसाइट बनाते हैं जहां से यूजर से डेटा लेते हैं, तो मतलब वहां से एज ए इनपुट डेटा ले रहे होते हैं यूजर से, तो मतलब बिना डेटा का तो आपका कोई एप्लीकेशन बनता नहीं है। ठीक है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि डेटा बाइंडिंग क्या होता है। हमने तो बात किया कि डेटा होता है, दिखाते हैं, नहीं तो डेटा लेते हैं। अगर डेटा बाइंड करना हो, यूजर को दिखाना हो, तो किस तरीके से बाइंड करते हैं, होता क्या है Angular के अंदर डेटा बाइंडिंग का कंसेप्ट। तो देखिए, डेटा बाइंडिंग का कंसेप्ट होता है Angular के अंदर communication between component to view, या फिर आप बोल सकते हैं communication between component to its view, मतलब उसी के व्यू के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी आप कोई कंपोनेंट क्रिएट करते हैं, अच्छे से समझिएगा, आप जब भी कोई कंपोनेंट क्रिएट करते हैं तो वहां पर क्या होता है, चार फाइल क्रिएट होता है। एक HTML फाइल क्रिएट होता है जिसे उस कंपोनेंट के व्यू बोलते हैं। एक TS फाइल क्रिएट होता है जिसको हम कंपोनेंट बोलते हैं। ठीक है, और इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं डेटा बाइंडिंग। मान लीजिए कोई कंपोनेंट पर कोई वेरिएबल है, उसका वैल्यू आपको उसके HTML पर दिखाना है, तो with the help of data binding आप कर सकते हैं। तो इन सारी चीजों को लेकर डेटा बाइंडिंग को कैटेगराइज भी किया गया, लेकिन उससे पहले मैं आप लोग बताता चलूं कि data binding means to bind the view, जिसे हम HTML कंटेंट बोलते हैं, विद कंट्रोलर्स कंपोनेंट फील्ड। ठीक है, जो मैंने अभी आप लोग को समझाया, that is whenever we display dynamic data on a view, मतलब व्यू जहां पर बोलूंगा समझिएगा कि HTML बोल रहा हूं, फ्रॉम द कंपोनेंट, कंपोनेंट जहां पर बोलेंगे समझिएगा TS फाइल की बात कर रहा हूं। ठीक है, डेटा बाइंडिंग इज यूज्ड।
ठीक है, डेटा बाइंडिंग क्या होता है कि कंपोनेंट और उसके व्यू के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसी को हम लोग डेटा बाइंडिंग बोलते हैं। ठीक है, data binding basically means interacting with data, data से इंटरेक्ट करते हैं। So we can say that the interaction between template and business logic is called data binding. ठीक है, बिजनेस लॉजिक किसको बोलेंगे? कंपोनेंट फाइल को, टीएस फाइल को, जहां पर बिजनेस लॉजिक बोलते हैं। और टेम्पलेट किसको बोलेंगे? जो एचटीएमएल का फाइल होता है उस कंपोनेंट का, सेम कंपोनेंट के एचटीएमएल से और उसके टीएस फाइल से जो कम्युनिकेशन होता है उसी को हम लोग बोलते हैं डेटा बाइंडिंग। डेटा बाइंडिंग को कैटेगराइज भी किया गया है। यहाँ पर मैंने बता रखा है कि कंपोनेंट और व्यू के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है उसी को हम लोग डेटा बाइंडिंग बोलते हैं। ठीक है, डेटा बाइंडिंग को अगर फर्दर आप कैटेगराइज करेंगे तो होता है वन वे डेटा बाइंडिंग और two way data binding. One way data binding क्या हो गया? वन वे डेटा बाइंडिंग ये हो गया कि एक तरफ से डेटा जाएगा और दूसरे तरफ जाकर बाइंड हो जाएगा। मान लीजिए कंपोनेंट से कोई डेटा गया और व्यू पर बाइंड हो गया तो ये वन वे हो गया। या फिर व्यू से कोई डेटा लाकर टीएस फाइल पर लेकर आ रहे हैं तो वो भी आपका वन वे हो गया। तो इस चीज को लेकर फर्दर इसको फिर कैटेगराइज किया गया। एक हो गया कंपोनेंट टू व्यू, मतलब टीएस फाइल से डेटा जाएगा व्यू पर, और एक हो गया व्यू टू कंपोनेंट, मतलब व्यू से कोई डेटा आएगा टीएस फाइल पर। तो कंपोनेंट टू व्यू जो होता है उसमें आता है interpolation, property binding, style binding, class binding और एट्रीब्यूट बाइंडिंग। अच्छे से ध्यान रखिएगा, अगर आपसे कोई पूछता है कि इंटरपोलेशन कौन सा बाइंडिंग है तो आप बोलेंगे वन वे डेटा बाइंडिंग, और वन वे डेटा बाइंडिंग में भी वो कंपोनेंट टू व्यू है, क्योंकि इसको यूज करके हम कंपोनेंट का डेटा उसके व्यू पर दिखाते हैं। और एक होता है व्यू टू कंपोनेंट, जो इसका अपोजिट काम करता है, उसमें आता है इवेंट बाइंडिंग। इवेंट बाइंडिंग में क्या होता है कि एचटीएमएल पर हम कोई बटन वगैरह लेते हैं, चाहे कोई भी क्लिकेबल एलिमेंट लेते हैं, और उसके क्लिक पर कोई इवेंट फायर होता है और उसके बेस पर हम कोई मेथड कॉल करते हैं अपने टीएस फाइल पर। तो मतलब कि हम इवेंट फायर कर रहे हैं एचटीएमएल पर, उस मेथड कॉल हो रहा है टीएस फाइल पर, या फिर इवेंट के साथ जो मेथड कॉल करते हैं उसके साथ कोई वैल्यू लेकर आ सकते हैं एचटीएमएल से टीएस फाइल पर। तो ये अपोजिट डायरेक्शन में काम किया, ये हो गया आपका व्यू टू कंपोनेंट। ये भी वन वे डेटा बाइंडिंग है, लेकिन इवेंट बाइंडिंग, लेकिन ये हो गया व्यू टू कंपोनेंट। और एक होता है two way data binding. Two way data binding में आपका क्या हो गया कि एक ही एलिमेंट पर किसी वैल्यू को दोनों तरफ से आप सिंक कर सकते हैं। मतलब कि अगर टीएस फाइल पर, पर उस वैल्यू में कुछ चेंज करते हैं तो एचटीएमएल पर रिफ्लेक्ट करेगा, एचटीएमएल पर उसमें चेंज करते हैं टीएस फाइल पर रिफ्लेक्ट करेगा, मतलब दोनों तरफ से सिंक होता है। तो इन सारे चीजों को, जितने भी ये बाइंडिंग्स हैं, इन सबको मैं स्टेप बाय स्टेप आगे एक एक करके एक एक वीडियो दूंगा और उस वीडियो में सबके बारे में समझाऊंगा। आप बने रहिए सीरीज में, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। जब भी किसी एंगुलर के एप्लीकेशन को डेवलप करते हैं तो data binding important role play करता है, हर जगह आपको मिलेगा। तो इसलिए इन सब चीजों को हम डीपली पढ़ेंगे, एक एक वीडियो में एक एक बाइंडिंग को विद एग्जाम्पल, वो भी अलग अलग तरीके से एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल करके देखेंगे जो कि कॉर्पोरेट लेवल का होता है। इन सारे चीजों को हम देखेंगे। इससे भी ज्यादा कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं तो आप हमारा लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लास ज्वाइन करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, हमारा वेबसाइट का लिंक अवेलेबल है, उस पर विजिट करिए, syllabus देखिए, या फिर आपको ज़्यादा इंक्वायरी करना है तो Mobile number भी अवेलेबल है, आप कॉल करके भी इंक्वायरी कर सकते हैं, बैच ज्वाइन कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने आप लोग को ये बताया कि एक होता है सोर्स टू व्यू, जिसे हम कंपोनेंट टू व्यू बोलते हैं, और एक व्यू टू सोर्स मतलब कंपोनेंट टू व्यू। एक होता है two data binding, view to source और सोर्स टू व्यू। तो ये हो गया आपका डेटा बाइंडिंग का कंसेप्ट। ये आप लोगों को मैंने थ्योरेटिकली समझाया क्या क्या होता है, इसके बारे में एक एक करके हम एग्जाम्पल करके देखने वाले हैं आगे आने वाले वीडियोज में। बने रहिए और एक एक वीडियो को अच्छे से समझिए। जो भी डाउट हो तो हमें कमेंट पर करके जरूर बताइए। आई होप कि आप लोग को जरूर समझ में आ गया होगा। फिर भी जो कोई कंफ्यूजन हो तो जरूर शेयर करिए, हम आपके साथ हैं, हम आपका हेल्प जरूर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।